हेलो बच्चा लोग, welcome back to the advanced problem series. मेरा नाम मोहित गोयनका है और मैंने IIT खड़गपुर से इंजीनियरिंग किया है। ये अपना क्वेश्चन नंबर 4 है from the topic electromagnetic induction. इस सीरीज में हम लोग एडवांस लेवल के प्रॉब्लम ही डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। और इससे पहले हम लोगों ने already 5 questions each on rotation, gravitation, ray optics and magnetism कर लिया है। सभी का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस सवाल को देखते हैं, राइट। uh, uh, बहुत सो से बच्चों का आया था कि सर ये सवाल थोड़ा सा उन्हें डिफिकल्ट लगा। चलिए, तो ये सवाल जो लिया गया है हॉलिक्स से लिया गया है। सवाल में हमसे क्या कह रहा है कि आपके पास पहले तो ये एक शाफ्ट है, ठीक है, ये एक शाफ्ट हॉरिजॉन्टल रखा गया है। ये आपके पास एक स्मॉल रेडियस का पुल्ली है जि, जिसके ऊपर से से एक स्ट्रिंग पास कर रहा है और यहाँ पे एक मास एम है और ये आपका बड़ा डिस्क है, ठीक है, ये आपका बड़ा डिस्क है। मैग्नेटिक फील्ड इस तरीके से राइट डायरेक्शन में है, ठीक है, it is perpendicular to the plane of this larger disc. Disc का रेडियस स्मॉल are है। यहाँ से एक वायर इसके साथ कांटेक्ट में है और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है कैपिटल आर, राइट। सो और ये वायर यहाँ पे आके शाफ्ट के साथ भी कांटेक्ट में है, ठीक है। अब हमसे सवाल में क्या कह रहा है, the system is then placed into a horizontal field B and the mass M is released. आपने इस मास एम को रिलीज कर दिया, ठीक है। Find the constant angular velocity with which the disc will rotate after a certain time. तो सवाल में हो क्या रहा है, ये जो मास है वो आपका नीचे की तरफ मूव करेगा, गिरेगा। जब ये नीचे की तरफ गिरेगा तो ये वाला जो पुल्ली है वो कुछ इस तरीके से रोटेट करना चालू कर देगा। अगर ये रोटेट करेगा तो पूरा शाफ्ट घूम रहा है, इसका मतलब ये बड़ा वाला डिस्क भी इस तरीके से आपको रोटेट करना चालू कर देगा, ठीक। सो अगर आप ध्यान से देखिए तो इस स्ट्रिंग में आपको कुछ टेंशन टी होगा, तो इस टेंशन टी के वजह से टॉर्क डेवलप हुआ। टॉर्क का मतलब है कि एंगुलर एक्सेलरेशन है। तो ये जो बड़ा वाला डिस्क भी है इसके पास भी कुछ एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा होगा। तो इस अल्फा की वजह से इसका ओमेगा इंक्रीज कर रहा होगा, ठीक है। लेकिन हमसे सवाल में कह रहा है कि कुछ समय बाद एक कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी आ जाएगा। तो हमें यही एनालाइज करना है, what is the reason, what is the reason कि एक कांस्टेंट एंगुलर एक्सेलरेशन आया, क्यों आया है वो, and what is the value of that omega, ठीक। चलिए इस सवाल को करने से पहले एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट रिवाइज कर लेते हैं। अगर आपके पास इस तरीके से एक रॉड है जो कि इस पॉइंट के अबाउट ओमेगा से रोटेट कर रहा है, इस रॉड का लेंथ आपको स्मॉल are है and there is a magnetic field B into the plane, ठीक है। तो आपको ये बात पता होना चाहिए that in दोनों टर्मिनल के अक्रॉस, इसे अगर सी बोल दिया, इसे ए बोल दिया, तो ए और सी के अक्रॉस आपको एक ईएमएफ इंड्यूस होगा which is given by half B omega R square. ये इजीली डिराइवेबल है, आप इसको डिराइव करने के लिए एक्स पे जाके dx का एक एलिमेंट लेते हो और इस छोटे से एलिमेंट में एक छोटा सा EMF आप पता करते हो by using the concept of BLV, और फिर आप इंटीग्रेट करते हो ओवर the length. ठीक है, तो ये हमें पता है। अच्छा, एक और बात, इसमें जो EMF induce होगा, राइट, कौन सा एंड हायर पोटेंशियल पे और कौन सा लोअर, तो यहाँ पे A आपका हायर पोटेंशियल पे है और C आपका लोअर पोटेंशियल पे है, अगर ओमेगा इस तरीके से क्लॉकवाइज है तो। सो, अगर हमें इसको एक बैटरी से दिखाना हो तो इस तरीके से दिखा सकते हैं कि ये आपको EMF induced है, राइट। पोलैरिटी किस तरीके से बताते हैं तो वो आप BLV करके चेक कर सकते हैं। एक छोटा सा यहाँ पे कोई भी एलिमेंट ले लीजिए, तो इस एलिमेंट का जो वेलोसिटी है वो v नीचे की तरफ है, आप v cross B कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कौन सा हायर पोलैरिटी पे कौन सा लोअर पोलैरिटी पे है। ठीक है, तो A आपका हायर पोटेंशियल है और C आपका लोअर पोटेंशियल है। बढ़िया। अब इसी में, इसी में अगर हम लोग एक रॉड की जगह दो रॉड रखे तो, दो रॉड होता तो ये दोनों रॉड जो है इस पॉइंट पे अटैच्ड है, राइट। तब भी कुछ बदला तो नहीं, तब भी कुछ बदला नहीं, इसमें भी एक ई इंड्यूस होगा और इसमें भी एक ई इंड्यूस होगा। कहने का मतलब है कि अगर मैंने इस पॉइंट को जीरो पोटेंशियल बोला है तो ये वाला एंड आपका ई हो जाएगा और ये वाला एंड भी आपका ई होगा। ठीक, अब मान लीजिए कि दो की जगह दो से ज़्यादा होता, एक और है तो कोई दिक्कत नहीं है, इसमें भी ऐसा कहानी होगा, इस एंड का पोटेंशियल ई हो जाएगा। सो आपको अब समझ में आ रहा है दैट अगर ये जो नंबर ऑफ रॉड्स है वो इनफाइनाइट हो जाए, मतलब बहुत ज़्यादा रॉड हो जाए, तो ये आपको एक डिस्क बन जाएगा, ये आपको एक डिस्क बन जाएगा। तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि अगर आपका डिस्क ओमेगा से क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है, राइट, इसे सेंटर सी बोल दिया और इसका ये पूरा पेरिफेरी है, ठीक है, तो इसका सेंटर सी को अगर जीरो पोटेंशियल हमने नोटेशन दिया है तो इसका पेरिफेरी जो है वो half B omega R square potential पे होगा, पूरा सरकमफ्रेंस इसका इस पोटेंशियल पे होगा। ठीक है, I hope यहाँ तक का बात आपको समझ में आया है, यहाँ तक की कहानी आपको समझ में आई है। ठीक है, चलिए now let us come to the main diagram. तो यहाँ पे वही तो हो रहा है, ये मैग्नेटिक फील्ड जो है this is perpendicular to the surface of the disc, बिल्कुल वही डायग्राम है जो इसके पहले हमने देखा था। ठीक है, सो जब ये मास नीचे गिरेगा, ये बड़ा वाला डिस्क भी आपको रोटेट करेगा इस तरीके से, और इसके रोटेशन के कारण मान लीजिए किसी समय पे इसका एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है, इस डिस्क के रोटेशन के कारण एक ईएमएफ इंड्यूस होगा, राइट। तो हम कह सकते हैं, मान लीजिए इसके इस पॉइंट को हमने जीरो पोटेंशियल दिया है, तो इसका जो पेरीफेरी है उसका ईएमएफ हो जाएगा half B omega R square, ठीक है, राइट। थोड़ा सा और समझने के लिए एक और डायग्राम बना लेते हैं, आ, from the point of view of an observer जो यहाँ से चीज़ों को देख रहा है। मान लीजिए यहाँ पे एक ऑब्जर्वर है, तो उसे क्या दिखाई दे रहा है, उसे किस तरीके से चीज़ों को देखना आ रहा है, ठीक है। तो उसे दिखाई देगा ये एक डिस्क, और इस डिस्क में मैग्नेटिक फील्ड उसे दिखाई देगा इनटू द प्लेन। सही बात है ना, यहाँ से अगर कोई ऑब्जर्वर देखेगा तो उसे into the plane magnetic field दिखाई देगा, राइट। अच्छा, तो जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया, इस सरकमफ्रेंस का पोटेंशियल है half B omega R square, ठीक है। लेकिन अब क्या है, यहाँ पे सर्किट भी कंप्लीट है, रेजिस्टेंस आर है और ये सर्किट आपका कंप्लीट है, the circuit is complete. अगर ये जीरो पोटेंशियल है, अज्यूमिंग कि ये, अ, जो आपका शाफ्ट है एंड एवरीथिंग ये रेजिस्टेंसलेस है, तो इसे भी हम जीरो बोल सकते हैं। सो बेसिकली इस रेजिस्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस आपको आ गया half B omega R square. इसका मतलब इस रेजिस्टेंस में करंट दौड़ रहा है, करंट सर, इस रेजिस्टेंस में सर्किट में फ्लो कर रहा है I, and this current is what, this current is E upon resistance, ठीक है, ई अपॉन रेजिस्टेंस। अब जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया था that this disc is basically comprising of n number of rods where n is tending to infinity, ठीक है। तो चलिए हम एक रॉड को यहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं। मान लीजिए कि हम इस रॉड को ऑब्जर्व कर रहे हैं, इस रॉड को ऑब्जर्व कर रहे हैं। अगर इस डायग्राम की बात की जाए तो कोई भी एक पतला सा रॉड यहाँ पे उठा के उसे ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है, बढ़िया। अब आप ध्यान से समझिए, इस वाले वायर में I current अगर फ्लो कर रहा है तो यहाँ पे तो आपको n number of rods है, n number of rods है, ठीक है। So owing to the symmetry, owing to the symmetry I can say that इसमें आपको करंट जो फ्लो कर रहा है this is I by N, ठीक है, assuming n number of rods where n is approaching infinity, तो इसमें आपको करंट हो जाएगा I upon N, ठीक है। इस तरीके का बहुत सारा रॉड है, आपको समझ में आ रहा है ना, और सब में से आपको I by N, I by N हो रहा है, और फिर यही आई बाई एन टोटल यहाँ पे ऐड होके आई हो जाता है, right. Let us remove this thing, इसका कुछ अभी यूज नहीं है, राइट। सेम चीज यहाँ पे भी बनाते जाते हैं, यहाँ पे आपको करंट है आई बाई एन। अब सिर्फ इस थिन रॉड के ऊपर फोकस कीजिए, मैग्नेटिक फील्ड आपको इनटू द प्लेन है, field is into the plane. अब हमें पता है I L B से हम इस पे फोर्स निकाल सकते हैं, तो फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा, अगर आप एल क्रॉस बी ध्यान से करें तो आपको फोर्स का डायरेक्शन ऊपर की तरफ आ रहा है, this is the force F, force F, ठीक है। और इस फोर्स, इस फोर्स, ये जो फोर्स है पूरे रॉड पे यूनिफॉर्मली लग रहा है, तो अगर मुझे कोई एक पॉइंट चुनना हो तो I, I am going to choose the geometrical centre of this rod, ठीक है। इस फोर्स को हम इस पॉइंट से पास करता हुआ दिखा सकते हैं, and this force is equal to I L B, I is I by N, L का मतलब लेंथ और बी तो आपका बी है, ठीक है। इस डायग्राम की अगर बात करें, इस डायग्राम की अगर बात करें, then this force is going to be perpendicular to this yellow rod, yellow rod, this is the force. अब आप ध्यान से देखिए, ये जो फोर्स है ये अपोजिट डायरेक्शन में टॉर्क लगा रहा है, वो फोर्स इस तरीके से टॉर्क लगा रहा होगा, इस ओमेगा को अपोज कर रहा है, समझ में आ रहा है। तो ये वाला फोर्स इस ओमेगा को अपोज कर रहा है और यही कारण है कि विथ टाइम this omega जो कि इंक्रीज कर रहा था उसका रेट ऑफ इंक्रीज घटता जाएगा और एक ऐसा मोमेंट आएगा जब वो ओमेगा कांस्टेंट आ जाएगा। वो कांस्टेंट कब होगा? वो कांस्टेंट तब होगा when torque due to this force is being balanced by torque produced by this mg, this mass, ठीक है। ये वाला जो मास है वो इस तरीके से चीज़ों को रोटेट करना चाहता है, वो इस तरीके से चीज़ों को रोटेट कर रहा है, और ये वाला जो फोर्स है वो अपोजिट सेंस में, अपोजिट सेंस में रोटेट करना चाह रहा है। तो जैसे ही दोनों टॉर्क बराबर हो जाएगा, एंगुलर वेलोसिटी आपका कांस्टेंट हो जाएगा, सेम, आ, आ, एक, एक, आ, लेवल पे आके मेंटेन हो जाएगा, ठीक। अब ध्यान से देखिए, इस फोर्स के वजह से इस पॉइंट के अबाउट जो टॉर्क होगा that is how much, that is your F into R by two, ठीक है। ये आपको आर बाई टू है ना, ध्यान से देखिएगा, ये आपको आर बाई टू है, ठीक है। लेकिन हमें तो टोटल टॉर्क चाहिए। अब ऐसा ऐसा बहुत सारा रॉड है, ये भी रॉड है, इस पे भी आपको फोर्स ऐसा लग रहा होगा, राइट। ये भी रॉड है, इस पे भी आपको फोर्स ऐसे लग रहा है। सो बेसिकली आपको एन नंबर ऑफ रॉड्स था, एन नंबर ऑफ रॉड्स था, right. So total torque is equal to F R by two multiplied by N. What is F? F की वैल्यू यहाँ लिखी हुई है, this is I by N R into B multiplied by R by two multiplied by N. तो यहाँ से आपका एन और एन तो सलट गया, ठीक। और आई की वैल्यू कहाँ है? आई की वैल्यू है ई बाई आर, तो इसे लिखिए यहाँ पे, this becomes your E by R, small R का square, this is your B by two, ठीक। और ये ई का वैल्यू भी हमें पता है, यहाँ पे लिखा हुआ है, लिखिए इसे यहाँ पे। So this becomes your half B omega R square multiplied by this is your B R square divided by two into R. तो ये आपको अल्टीमेटली हो रहा है B square, this is R to the power four omega divided by four into R. This is the total torque और रादर मैग्नेटिक टॉर्क, राइट। ये आपको अपोज कर रहा है इस ओमेगा को, और जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया, ओमेगा कांस्टेंट कब होगा? जब ये वाला टॉर्क और इस एमजी का टॉर्क बैलेंस हो जाएगा।
राइट। जब आपका ओमेगा कांस्टेंट ही हो चुका है, जब आपका ओमेगा कांस्टेंट हो गया है यानी कि एंगुलर एक्सेलरेशन नहीं है, यानी कि इस मास का भी कोई लीनियर एक्सेलरेशन नहीं है, which means अगर ये आपका mg है और धागे में आपको टेंशन T है, then T is basically mg, तो यही टेंशन आपको इस वाले पे भी लग रहा होगा पुल्ली पे, which is basically mg के बराबर। So what is the torque due to this tension? That is mg into इस शाफ्ट, इस डिस्क का रेडियस जो कि रो दिया हुआ है, ठीक है। सो हम क्या बोल सकते हैं, mg into rho should be equal to this torque. At that moment angular velocity constant हो गया होगा। समझ में आ रहा है बात? So this is equal to B square R to the power 4 omega divided by 4 into capital R. तो यहाँ से हम ओमेगा को लिख सकते हैं 4 into capital R M G rho divided by B square R to the power 4, ठीक है। चलिए वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं। सबसे पहले आपका 4 है, फिर आपका कैपिटल आर है which is 0.01 ohm, so 10 to the power minus 2 multiplied by mass which is 50 grams, तो minus 3 multiplied by gravity multiplied by rho, rho is 2 centimeter, so 2 into 10 to the power minus 2 whole divided by magnetic field जो कि 0.2 है, तो ये हो गया 2 into 10 to the power minus 1, उसका भी square, so 4 into 10 to the power minus 2, small r है आपका 10 centimeter which means 10 to the power minus 1 meter, so 10 to the power minus 4, ठीक। तो 10 to the power minus 2 minus 2 minus 4, this goes away, uh, 10 to the power minus 2 ये वाला टर्म और ये 10 ये भी चला गया, 4 और 4 भी चला गया, बच क्या रहा है यहाँ पे 50 है और यहाँ पे 2 है, this means 100 radians per second and this is the answer of this particular question. This is the answer of this question, ठीक है। सो आई होप आपको ये पूरा वर्किंग समझ में आया होगा और ये बहुत ही इजी लैंग्वेज में I have tried to explain you the mechanism what is undergoing, ठीक है। इस, इसी मैकेनिज्म को और डिटेल में इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट से भी समझा जा सकता है, लेकिन उतने कॉम्प्लिकेशन में नहीं जा रहे हैं जितना कॉन्सेप्ट हमने एडवांस लेवल तक पढ़ा है उसी को ही यहाँ पे इनकॉर्पोरेट करके इस सवाल को सॉल्व किया गया है। So this question is well within the range of JEE advanced और बिना किसी हैवी इंटीग्रेशन और, अ, कैलकुलस को इस्तेमाल किए हुए कॉन्सेप्ट बेस्ड ये आपको एक अच्छा सवाल है, ठीक है। अगर अच्छा लगा है then definitely, um, uh, like this video and share as much as possible. हम लोग मिलते रहेंगे ऐसे और वीडियोस में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।